हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। दोस्तों आज की यार इस video में आपको काफी अमेजिंग चीज के बारे में बताने वाला हूं। सो अगर आप में से किसी भी लोगों को इंटरेस्ट है ग्राफिक डिजाइनिंग में, या फिर आप किसी भी तरह की एडिटिंग करते हो, थंबनेल बनाते हो और फोटो एडिटिंग करने में इंटरेस्ट है और आपको कैनवा के बारे में नॉलेज है और आप इसका प्रो वर्जन एक्सेस करना चाहते हो तो बिल्कुल फ्री में, तो आज मैं आपको इस video में इस प्रो वर्जन को बिल्कुल फ्री में लेके दिखाऊंगा और आपको भी बताऊंगा कैसे आप ले पाओगे। बट यार उसके लिए एक रिक्वायरमेंट है, उसके लिए रिक्वायरमेंट है कि आप एक स्टूडेंट हो, आप करंटली अपनी एजुकेशन परस्यू कर रहे हो और आपके पास अपनी कॉलेज की ईमेल आईडी है, साथ ही में आपके पास एक वैलिड अपना कॉलेज का आईडी प्रूफ होना चाहिए। तो ये कुछ छोटी सी रिक्वायरमेंट अगर आप एक स्टूडेंट हो तो आपके पास ये जरूर होंगी। तो आप आगे इस video में कंटिन्यू करो और सबसे पहले देख के आओ कि कैसे हम Canva Pro का बिल्कुल फ्री वर्जन, यहाँ पर प्रो वर्जन लेने वाले हैं। उसके बाद हम video के आखिर में डिस्कशन करेंगे। सो दोस्तों चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर।
सो कैनवा फ्री लेने के लिए हमारा सबसे पहला स्टेप होगा, हम जाएंगे गूगल क्रोम पर एंड हम सर्च करेंगे GitHub student developer pack. तो जैसे ही हम इसको सर्च करेंगे तो हमारे सामने सबसे पहला सर्च आ जाएगा जहां पर लिखा है गिटहब स्टूडेंट डेवलपर पैक। आप इस पर क्लिक करने के बाद आप इस विंडो को देख पाएंगे एंड यहाँ पर हमें क्या करना है, अब हमें इस बटन पर क्लिक करना है जहां पर लिखा है sign up for student developer pack. जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे तब हल्का सा नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको दिखेगा इंडिविजुअल्स। इंडिविजुअल्स में हमें जाना है स्टूडेंट वाली कैटेगरी पर, जहां पर कि गिटहब आपके लिए बिल्कुल फ्री में अवेलेबल है विद प्रो वर्जन। तो दोस्तों जैसे हम क्लिक करेंगे गेट Student Benefits वाले बटन पर तो आपको यहाँ पर बोला जाएगा कि आप साइन इन कर लीजिए। बट हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, हम अपनी कॉलेज ईमेल आईडी की मदद से यहाँ पर अपना एक अकाउंट क्रिएट करने वाले हैं। तो हम क्लिक करेंगे क्रिएट एन अकाउंट वाले लिंक पर। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर विंडो ओपन हो जाएगी और यहाँ पर आपको बोला जाएगा welcome to GitHub, let's begin the adventure. और आपको बोला जाएगा कि आप अपना ईमेल आईडी एंटर करिए। और अब मैं अपनी कॉलेज ईमेल आईडी एंटर कर लेता हूँ। जैसे ही मैंने ये एंटर कर लिया, अब आप देख पाएंगे मैं कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करता हूँ। ये कंटिन्यू वाला बटन क्लिक हो गया। अब इन्होंने बोला है कि अपना एक पासवर्ड आप खुद से क्रिएट कर लीजिए और आप वो पासवर्ड क्रिएट करना जो आप सही से याद रख पाए। मैंने पासवर्ड एंटर कर दिया है और इसने बोला है पासवर्ड आपका स्ट्रॉन्ग है। अब मैं कंटिन्यू कर देता हूँ। अब आपको अपना एक यूजर नेम भी सेलेक्ट करना। तो अब यूजर नेम एंटर करने के बाद इन्होंने बोला है कि आपको अपडेट्स चाहिए प्रोडक्ट के रिकमेंडेशन के या फिर नहीं। तो आपको अगर चाहिए तो आप येस टाइप कर सकते हो। मैं अभी के लिए एन टाइप कर देता हूँ। और हम अब यहाँ पर एक कैप्चा टाइप वाली चीज़ फिल करने वाले हैं, जहाँ पर ये हमसे पूछ रहे हैं कि यार आप एक इंसान ही हो ना, तो आपको यहाँ पर एक पजल सॉल्व कर, करना पड़ेगा जहाँ पर लिखा है पिक द स्पाइरल गैलेक्सी। तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया और ये डन हो चुका है। अगली बार फिर से पूछा गया तो मैंने इस पर क्लिक करके इसको डन मार्क कर दिया है। इसके बाद आप क्रिएट अकाउंट वाले बटन पर क्लिक करके आगे प्रोसीड कर सकते हो। तो यहाँ पर बोला गया कि आपकी ईमेल आईडी पर अभी एक कोड आया होगा, आपको उसको एंटर करना पड़ेगा। आपको कुछ इस तरह का पासवर्ड आएगा जिसको आप कॉपी करके अपने गिटहब पर वहां पर पेस्ट कर सकते हैं। तो अब मैंने पासवर्ड अपना पेस्ट कर दिया है, हम आगे प्रोसीड हो चुके हैं। तो यहाँ पर बोला गया है कि how many team members will be using and working with you. तो दोस्तों यहाँ पर आप सिर्फ ये बोल दीजिए कि इसको सिर्फ मैं ही यूज़ करने वाला हूँ और मैं एक स्टूडेंट हूँ। मैंने स्टूडेंट सेलेक्ट कर लिया है, जस्ट मी सेलेक्ट कर लिया है और अब मैं कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूँ। देन इसके बाद आपके सामने यहाँ पर एक विंडो खुल गई है जहाँ पर बोला गया कि कौन-कौन से टूल आप यूज़ करना चाहते हो। तो यहाँ पर आप सब पर अपना चेकबॉक्स कर सकते हो, जो आपकी मर्जी हो उन पर आप चेकबॉक्स क्लिक करके आगे प्रोसीड कर सकते हो। ठीक है, तो अब हम इस पर क्लिक कर देते हैं और हम आगे कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं। देन अब हम यहाँ इस विंडो पर नेविगेट हो चुके हैं जहाँ पर कि बोला गया है कि यहाँ पर दो तरह के पैक अवेलेबल है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम फ्री वाले पैक पर क्लिक कर देंगे, कंटिन्यू फॉर फ्री। अब, अब आप देख चुके हो कि आपका यहाँ पर गिटहब का अकाउंट क्रिएट हो चुका है। देन अब आपको क्या करना है, अब आपको सेकंड स्टेप फॉलो करना है जिसकी मदद से अब फाइनली आपको Canva Pro बिल्कुल फ्री में मिलने वाला है। तो दोस्तों नेक्स्ट स्टेप में हमें फाइनली क्या करना है, Canva Pro का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री में लेने के लिए आपको मैं एक लिंक, एक यूआरएल अभी स्क्रीन पर शो कर दूंगा, आपको उसको जाके अपने ब्राउजर पर टाइप करना है। जैसे आप उसको टाइप करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा जो कि फाइनली आपको वेरीफाई करेगा कि आप एक स्टूडेंट हो या नहीं, और साथ ही में आपका जो गिटहब अकाउंट है वो ऑलरेडी लॉग्ड इन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको yes I am a student पर क्लिक करना है और जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर upload proof of academic status का एक फॉर्म दिख जाएगा। और यहाँ पर आपको एक फॉर्म दिखेगा जहां पर बोला जाएगा कि जो आपके कॉलेज का आईडी कार्ड है उसका आपको फोटो पेस्ट करना है, जिससे वो वेरीफाई कर पाए कि आप अभी एक स्टूडेंट हो और आपका जो आईडी कार्ड है कॉलेज का वो एक वैलिड आईडी कार्ड है। उसको आपको अपलोड कर देना, उसकी पिक्चर क्लिक करके, एंड आपको प्रोसेस माय एप्लीकेशन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप जैसे ही अपने अकाउंट पर वापस आओगे और यहाँ पर मैं आपको एक लिंक दिखा दूंगा, उस लिंक को आप फिर से पेस्ट करोगे अपने ब्राउजर पर तो आप नीचे स्क्रॉल करके देख पाओगे कि आपके पास इतनी सारी चीजें, कैनवा, डिजिटल ओशन, नेमचिप, ये सब बिल्कुल फ्री में अवेलेबल है। आप कैनवा का बिल्कुल प्रो वर्जन यहाँ पर ले सकते हो। अब आपको करना क्या है, आपको get access by connecting your GitHub account इस पर लिंक पर क्लिक कर देना है।
सो, जैसे ही हम इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो हम रिडायरेक्ट हो जाएंगे कैनवा की ऑफिशियल वेबसाइट पर। और यहाँ पर अब आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको अपना सबसे पहले कॉलेज वाली ईमेल आईडी से गूगल साइन इन कर लेना है। अब आप जैसे ही यहाँ पर अपनी कॉलेज की ईमेल आईडी से साइन इन कर लोगे, देन आपको बोला जाएगा कि आपको अपना गिटहब अकाउंट लिंक करना है, आपको गिटहब को एक्सेस देना है। उसकी मदद से ही आप कैनवा का ये जो प्रो वर्जन है इसको बिल्कुल फ्री में एक्सेस कर पाओगे। तो अब जैसे ही आप अपना गिटहब को लिंक कर देंगे, देन आपके सामने यहाँ पर गेट स्टार्टेड का बटन विजिबल हो जाएगा और आप इस पर क्लिक करके अपना इंटरेस्ट सेलेक्ट करके कि आप इसको किस चीज़ के लिए यूज़ करना चाहते हैं और साइन इन करके आप इसको डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो।
तो ये है पूरा प्रोसेस।
हाँ तो दोस्तों आपने देख लिया कैसे हमने प्रो वर्जन कैनवा का बिल्कुल फ्री में एनरोल करवा लिया है। I hope कि यार आपको ये पसंद आया होगा और आपको ये काफी बढ़िया लगा होगा। अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then stay healthy, stay safe, have a nice day, keep rocking, bye bye.